लेकिन बच्चों से मेरा प्रथम रिक्वेस्ट यही है, कैब के माध्यम से भी मेरा रिक्वेस्ट है, अपने माध्यम से मैं, मैं बोल रहा हूं कि बच्चे किसी भी परिस्थिति में हिंसात्मक गतिविधि को ना अपनाएं, क्योंकि हिंसात्मक गतिविधि को अपनाने के बाद हिंसा को दबा देना बहुत आसान होता है और इनकी सारी सारा का सारा खेल खराब हो जाएगा। बिल्कुल नहीं, क्यों क्यों टीचर देगा? टीचर बच्चों की समस्या के लिए है। रेल का भरवाने की बात कोई शिक्षक कह सकता है, रेल में आग लगवाने की बात कोई शिक्षक कह सकता है। अगर कोई प्रशासन कह रहा है कि शिक्षक चिन्हित किए जा रहे हैं, तो प्रशासन ये क्यों नहीं देख रहा है कि उस भीड़ में कुछ असामाजिक तत्व भी हैं।
नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। हमारे साथ बात करने के लिए हैं patna के जाने माने टीचर्स में से Rahman Sir, और आप सबको ही इनको जानते हैं। कई ऐसे स्टूडेंट्स जो हैं वो बाकायदा इन इनकी बातों को समझते हैं, सुनते हैं। पटना नवीन सर हों, खान सर हों, राठौर सर हों, कोई भी हो, तो इन सब की बातों का असर जो है वो भी देखने के लिए मिलता है। सर, जो उग्र प्रदर्शन चल रहा है ये थमने का नाम नहीं ले रहा है। हालांकि आश्वासन के तौर पे स्थगित करने का भी परीक्षा का दिया जा रहा है, अभी भी विद्यार्थी जो है वो संतुष्ट नहीं है।
देखिए, मैं स्पष्ट रूप से आपको बता दूं कि सबसे पहले तो धन्यवाद कि इस तरह के प्रश्न को आपने उठाया है कि उग्र प्रदर्शन किसी भी परिस्थिति में इस समस्या का निराकरण नहीं है। अगर रेलवे का लाइन का वार दे, ट्रेन जला दें तो बच्चे वहीं आएंगे, क्योंकि रेलवे के बच्चे वहीं आएंगे। तो उसी को जला देने से अगर समस्या का निराकरण हो जाता तो हर लोग जला के समस्या का निराकरण करे, तो ये बिल्कुल गलत है। इसका सारा का सारा, सारे के सारे टीचर्स, इवन कि कैब जो हम लोग का है वो कैब भी इसका स्पष्ट रूप से विरोध करता है कि किसी भी तरह की हिंसात्मक गतिविधि होती है तो वैसी परिस्थिति में हम लोग किसी भी रूप में शामिल नहीं होंगे। लेकिन अगर अहिंसात्मक आंदोलन लेकर चलेगा लोग तो मरते दम तक हम लोग सारे के सारे लोग बच्चों के साथ होंगे। लेकिन बच्चों से मेरा प्रथम रिक्वेस्ट यही है, कैब के माध्यम से भी मेरा रिक्वेस्ट है, अपने माध्यम से मैं, मैं बोल रहा हूं कि बच्चे किसी भी परिस्थिति में हिंसात्मक गतिविधि को ना अपनाएं, क्योंकि हिंसात्मक गतिविधि को अपनाने के बाद हिंसा को दबा देना बहुत आसान होता है और इनकी सारी सारा का सारा खेल खराब हो जाएगा। अहिंसात्मक आंदोलन करें, बच्चे का अधिकार है, हर इंसान का अधिकार है जो भारत का है, तो निश्चित रूप से हम लोग सारे के सारे उनके साथ थे, हैं और रहेंगे।
क्या लगता है राम, Rahman Sir, आप जो कह रहे हैं कि अगर इस तरीके का उग्र होकर के प्रदर्शन करेंगे तो टीचर भी उन लोगों का साथ नहीं देंगे?
बिल्कुल नहीं, क्यों क्यों टीचर देगा? टीचर बच्चों की समस्या के लिए है। रेल का भरवाने की बात कोई शिक्षक कह सकता है, रेल में आग लगवाने की बात कोई शिक्षक कह सकता है।
नहीं,
अगर कोई प्रशासन कह रहा है कि शिक्षक चिन्हित किए जा रहे हैं, तो प्रशासन ये क्यों नहीं देख रहा है कि उस भीड़ में कुछ असामाजिक तत्व भी हैं।
बिल्कुल।
एक गरीब अनाथ असहाय जो माँ का जेवर गिरवी रख के patna में आ रहा है, जमीन गिरवी पर रख के patna में आ रहा है, सूद पर पैसा लेके patna में पढ़ने आ रहा है, वो रेलवे लाइन कबाड़ने के लिए आया है, रेल और रेल में आग लगाने के लिए आया है। उन असामाजिक तत्वों को चिन्हित करें और किसी भी परिस्थिति में उग्र प्रदर्शन होगा तो शिक्षक साथ नहीं देंगे, लेकिन अगर उनका प्रदर्शन अहिंसात्मक रहा तो मर जाने तक मैं कैब के प्लेटफॉर्म से बोल रहा हूं कि सारे के सारे शिक्षक साथ देंगे, देते आए हैं और देते रहेंगे। किसी भी गिदड़ भपकी से शिक्षक डरने वाला नहीं है, नहीं तो मजदूर पलायन कर जाता है, शिक्षक पलायन कर गए तो फिर वही फिरौन वाली कहानी याद आ जाएगी कि फिरौन ने अपने मंत्री को बुलाया और कहा कि कह दो सारी जनता से कि हमको भगवान मान ले। तो मंत्री ने कहा कि हुजूर एकदम आसान है। तो बोला कैसे? तो जितना भी स्कूल, कॉलेज, विद्यालय, पाठशाला, मदरसा और शिक्षक हैं, सब पर रोलर चलवा दीजिए, जाहिलों की एक ऐसी कौम पैदा होगी जो आपको भगवान मान लेगी। अगर ऐसी बात चाहती है सरकार तो हम लोग पलायन करने के लिए तैयार हैं, लेकिन बच्चों के जेन्युइन हक के लिए जो अहिंसात्मक तरीका से होगा उसके लिए कहीं किसी स्तर तक जाने के लिए तैयार है।
Rahman Sir, आप ये बात हंड्रेड परसेंट मान रहे हैं कि जो छात्र उग्र होकर के ट्रेन जला रहे हैं या फिर तोड़फोड़ कर रहे हैं वो विद्यार्थी ही हैं या फिर बाहर के लोग हैं?
असामाजिक तत्व, हर भीड़ में असामाजिक तत्व घुसता है, इस भीड़ में भी असामाजिक तत्व घुसे हुए हैं। बच्चे इसको समझें, बार बार हम लोग कह रहे हैं, कैब बार बार कह रहा है कि इसको समझें, तोड़ फोड़ से तुम्हारी समस्या का निराकरण नहीं होने वाला है, और जो आंदोलन अहिंसात्मक करोगे तो हम लोग किसी भी परिस्थिति में साथ हैं। मैं कह दूं आपको बंदा जी कि हम पूरे कैब की ओर से कह रहे हैं कि कैब के सारे शिक्षक अगर बच्चे हिंसात्मक आंदोलन चल, चलाते हैं और कहेंगे कि patna से दिल्ली जाने के लिए, तो छियालीस साल के एज में हम भी तैयार हैं, हम लोग पैदल दिल्ली तक जाएंगे। शर्त है अहिंसात्मक हो, अहिंसात्मक हो, अहिंसात्मक हो, हिंसा निराकरण नहीं है। आंदोलन दबाने का प्रयास हो जाएगा, आंदोलन दबा दिया जाएगा। इसलिए तोड़फोड़ को किसी परिस्थिति में हम लोग समर्थन नहीं कर रहे हैं और ना ही तोड़फोड़ में स्टूडेंट कर रहे हैं, इसको भी हम नहीं मान रहे हैं, क्योंकि असामाजिक तत्व कुछ घुसे हुए हैं जिसको चिन्हित करने का काम सरकार का है, प्रशासन का है।
कुछ नेता भी शामिल हुए, फोटो खिंचाएं।
कुछ भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, उनके विरुद्ध नहीं बोलेगा, क्योंकि सबसे कमजोर शिक्षक होता है बेचारा।
हम्म, बिल्कुल।
तीन तीन साल से कोचिंग बंद करके सोलह लाख बीस लाख रुपया बेंच कुर्सी का भाड़ा चुका रहा है। तो ये है, आप एक बात बताइए वंदना जी, बच्चों को पढ़ा रहा है शिक्षक, तो बच्चों के साथ समस्या आएगी तो बच्चा कहाँ जाएगा?
बिल्कुल। नहीं,
माँ बाप के से ही अपना बच्चा बोलता है सब कुछ, तो ये शिक्षक बच्चों के माँ बाप है, वो समस्या लेकर बच्चों के पास आए, हम लोग उनके साथ हैं, गलत हुआ है।
हर कुछ है, क्योंकि जब मैंने भी विद्यार्थियों से बात करने की कोशिश की थी, छात्रावास में भी गए थे, कई जगह गए थे जहाँ पे टोली टोली में बट कर के प्रदर्शन कर रहे थे, वो लोग यही कह रहे थे कि हमारे पास कोई ऑप्शन है ही नहीं। और इसमें जो टीचर टीचर्सों पे जो आरोप लगाया जा रहा था कि उनके कहने पर हम लोग ये ये कर रहे हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं, तो ऐसी बात नहीं है। हम लोग स्वाभाविक रूप से हम अपनी मांग को लेकर के, हम अपने भविष्य को सुधारने के लिए, हम अपनी हक की लड़ाई लड़ने के लिए हम रोड पे हैं।
देखिए, स्पष्ट रूप से ये तो बिल्कुल ही एक ऐसी मानसिकता की सोच है कि टीचर कह दिया कि आग लगा दो तो आग लगा दिया। अगर इतना पावर शिक्षक में आ गया तो टीचर कहते सत्ता पलट दो, पलट देगा स्टूडेंट। लेकिन ये बिल्कुल गलत बात है। कोई भी शिक्षक हिंसा नहीं चाहेगा, क्योंकि कोचिंग संस्थान हो या कोई शिक्षण संस्थान शांतिपूर्ण वातावरण में चलती है, बम पटकने अब रेलवे का, का पटरी लाइन कबाड़ने में नहीं चलती है, इसलिए शिक्षक क्यों कहेगा। लेकिन हाँ, छात्रों की जो जायज मांग है साढ़े सात लाख रिजल्ट का, ग्रुप डी में आप दो गो एग्जाम कर दिए, उस परिस्थिति में आपका हक बनता है कि छात्रों के डिमांड को आप पूरी तरह से सुनिए। आज आज आपने कमेटी गठित कर दिया, 2019 से लेके दो, आज 2022 हो गया, कमेटी गठित हुआ, शिक्षकों ने एक काम किया, शिक्षकों ने सबसे बड़ा काम किया कि Twitter अभियान चलाया, तब आपकी नींद खुली, कुंभकर्ण वाली नींद खुली, आपने रिजल्ट रिजल्ट दे दिया। रिजल्ट दे दिया तो आपने कहा था कि 20 गुना रिजल्ट देंगे, पैंतीस हज़ार का 20 गुना आपको साढ़े सात लाख हुआ। तो अब एक लड़के का पांच जगह चयन करके आप उसको गिन लिए लड़का में, ये अधिक हो गया है, तो निश्चित रूप से यह गलत है, पूरी तरह से गलत है। और सरकार को चाहिए कि किसी भी परिस्थिति में अब सामने आवे, क्योंकि ये सारी गलती बोर्ड का है, और बोर्ड के बाद अगर कुछ कोई नहीं सुन रहा है तो सरकार उसके लिए दोषी हो जाती है।